निर्विया केस के दोसी अपनी परणिती पाच चुके हैं मेरे साथ बात करने के लिए हैं दोश्यों के खिले डॉक्टर पेपी सिंग लग साब आपके मुवक्किल अपने क्रेटर से मिलने को जा चुके हैं इस पूरे घटना करते पहले टिपनी क्या कहेंगे मुवक्किल अपने क्रेटर से मिलने जा चुके हैं क्रेटर से मिलने सब जाएंगे इस केस में अच्छा करने वाले भी जाएंगे बुरा करने वाले भी जाएंगे सत्य के साथ जाने वाले भी जाएंगे जूट का सारा लेने वाले भी जाएंगे तो उपर तो निर्वया भी है और ये दोशी भी भी पहुँची थी वाँ तो सायद उनकी आंके जुकी रहेंगी निर्वया को देखकर उनकी आंके जुकी रहेंगी सर्मिन्दा रहेंगी अपने करे पर पस्ता रहेंगे वु度ख से आपकी आइडी भी ले चेखेंगे उन्हे स्ट आप्पर भी इंट्रीव करेंगे क्यों करते हूं आप तो नासे करता हो कि रही बात दिए मैं जानना चाहता हूं कि होगा जरूर कि तुम्हारे साथ तो हमने सब कुछ अच्छा किया फिर तुमने हमारी गलत रिपोर्टिंग क्यों की जेल प्रशाशन तक को इतना अधिकार है कि अगर वो चाह जाए चाह जाए तो सिस्टम से लड़ जाए सरकार से लड़ जाए और सही रिपोर्टिंग कर दे तो फांसी की सजा को कम कर सकता है विने रोया भी और अंतिम्ठम में चाहए था आप से मुलाकात भी करना हो चाहए था कि वह वकिल से मिला दे आपको तो कहीना कहीं यह एक उनकी वक्रूति थी कि उन्होंने गलत किया और वो जो है दोशी कानून के नजर में जो आए हैं जिसके वजे से उनको सजा मिली है तो कहीना कहीं अंतिम्ठम समय उनको यह महसूस हुआ नहीं वो अब जो मैंने उनके लिए वकालत की इसके लिए वो सब स्रे कहना चाहते तो उनक इस जनम में तो आपका करजनी उतार पाऊंगा तो उनको ने पता लग गया था कि अब छूटना भी बहुत किस्मत की दूर की बात है और बचना भी बहुत किस्मत की दूर जब यह चोधा जोधा दिन का सिलसला चला वो हमारे आधार पर चला सिस्टम पहले दिन फासी दे सोला दिसंबर को फासी दे रहे थे फिर 29 दिसंबर को फासी की तैयारी कर ली थी फिर उसका डेथ वारंट इशू किये तब टालते रहे करते रहे करते तो इस बात के धन्यवाद गयापन देना चांदे थे कि इस जनम में तो आपका सर करजा नहीं उतार पाए लेकिन अगल वही कि आप इस एक को इतना लंबा खेंच के क्यूं लेकर दे Freeze मैं उपर इस प्र को बताना चाहता था कि जबीचर से मिलें आज मिल रहे होंगी आज मीटिंग चल लगी होगी तगरी मीटिंग होगी आज वहां तो जब मीटिंग में चर्चा होगी डॉक्टर एपी सिंग की वकालत की चर्चा होगी वहां की उपर के लॉप मिनिस्टर होंगे जब वो हमारा पक्ष रख रहे होंगे वहां तो वो कहेंगे हमारे वकालत के पेशे का कानू का दिगच उसने देखिए रात में सुप्रिम कोर्ट में भी पूरी कोर्ट को देखिए देश की सबसे बड़ी अदालत है और उसमें कोर्ट की प्रोसीडिंग करवा देना पूरे सिस्टम जेल सॉलिसीटर जनरल सारा सिस्टम चलने लगना रात के दो बजे तीन बजे दिली ह या उसको को पापी को मार सकते हैं पापको कभी नहीं कौई मार पाया पापी को मारना आपकी हाथ में जुरी शिल्किलिन कर सकते हैं दबाव में कर सकते हैं एंकाउंटर कर सकते हैं पुलिस एंकाउंटर कर सकते हैं फासी दे सकते हैं मार सकते हैं आग लगा सकते हैं आत्मत्या दिखा सकते हैं सब कुछ दिखा सकते हैं लेकिन आत्मा को कोई नहीं, आत्मा अजर है, अमर है, अविनाशी है, तो जो अंदर आत्मा अजर, अमर, अविनाशी है, तो उसको भी संतुष्ट करने के लिए सारी कारवाई पूरी करनी चाहिए, यह जानते हुए भी हमारे खिजाफ चारो इस्तंब हैं, मजबूत चारो हमारे खिलाफ नहीं किसी खिलाफ क्यों हो आप लगा ता आप से फिर रात वहीं पूछा गया कि आपके पास कुछ नया हो फैक्च्छल हो तो आप लाइए वना कोट का समझ आया करने से का क्या फाइदा वाकिन साब कल भी कोट नहीं हो बाँ है पुराना तो कोई सुनके समझ नहीं पा रहा है जब स्कूल साटिफिकेट पबन के जो इनायल के हैं सही माने गए दिल्ली पुलिस ने बेरिफार उनको तो जवाब दे नहीं पार राम सिंग की हत्ता का सवाल तो सुल जानी पार है रिजेक्ट हो चुका है तो कोई बात नहीं है रिजेक्ट हो चुका है अगे जब कोई समय आएगा मनोजी एक वार समय ऐसा आएगा जब इस केस की सीविया इंक्वारी होगी अब क्या समय आगा रिजेक्ट है लगा था ना केस की गोट से नहीं मारा गांदी को किस ने मारा यह सारा कुछ हुआ था और उसके बाब जूद भी आपको पता है समय पर सित्या कब किसके अनुकूल चली जाएं कब किसकी फासी की सजा के लिëं गलत कहा जाने लगे कब किसको किसकी सजा के बारे में सजा होने लगे यह कुछ पतानी हो सकता है यह वकील के रूम में आप लड़े ठीक है डिखिलू रही लेकिन Mission के रूम में आप देखते तो होगी की कानौन अपनी जंगा सही है उन्न लोगों उन्हें जैसे किया तो उनकी कर्मों की सजा उनको मिली है करमो की सजा क्या किया ना एक वकील के रूप को अगर कहा गया है एक इंसान के रूप में पूछ रहा हूँ जैसे जिसने बोई देवों का भी एक फल नियंता और है कोई कर्मों की खेती तो है यह मानते हैं ना जो कर्म ने वाज़ा जरूर रहा होगा वश्य रहा होगा इतनी कम उम्र में सुचिए आप इतनी कम उम्र के बच्चों को फांसी दे दीजेना अकाल मृत्व है एक नेचरल कारपालिका के सबिष्टित हैं नायपालिका विधायका और वह समब्स्तम है यह अपना काम सुचार रूप से मजबूती के साथ सम्मधानिक तरीके से कानुनी तरीके से नहीं कर पाए और मैंने ये भी कर भी सुप्रिम कोर्ट में कहा कि इनकी दो दिन की एड्जर्ण आप कर दें जो लेट्रिंट गवर्णर के हां पेंडिंग है मैंने गई भी कहा या तो अभी रात में इसको रिजेक्ट करवा दीजिए मैंने कहा कि लेट्रिंट गवर्णर के हां बार्लेस जाएगा और वो रिजेक्ट कर दें चीफ निश्टर के हां बार्ले की Petition pending थीन सो आठ्किंए की 50 की सिर्फार्ण की केस कटर का कट कर दुमा परेंगी है दिली हाइख में 33 केस परेंगी रही है वह प्रेंगे रही है आप अंगे आप सब्सक्राइब चार आपके मुख्पिल थे कितना पैसा कमाया जो एपी सिंग इतना अग्रिसिव ली रूप से केस लड़ रहे हैं इतना मेहनत कर रहे हैं तो बताईए अगर लखी मैं आपसे वो नहीं कुछ लेकिन कितना कमाया एक बात बताईए आपने सवाल किया आप मुझे रख्तिकर जहां जितना जानते हैं आपको कभी मनी माइंडेड लगा? मनी माइंडेड वाला एब्वोकेट लगा? नहीं वो ठीक नहीं है वकालत मेरा जो पेशा है यह अक्सद लोग कुछ रहे हैं मैं सवाल पूछा जाता है बाहर की मिलिया भी पूछती है वकालत मेरा शोख है मजबूरी नहीं और पैसे के लिए मेरे माता पिता ने जब मैं वकील बना तब ही उन्होंने दो कि मैं सुप्रिम कोट का लाइफ टाम मेंबर हूँ पर्मानिट मेंबर हूँ फैमिली में और बेर बोकेट है और सबने इस बात को जब मैं वकील बना वेरी फर्ष्ट है तो मेरे माता पिता ने साफ तोर पे कहा था कि तुम्हें जो क्लाइंट पैसे दे खूब लेना उससे और मांगना ऑफिस में लेना कोट के बाहर लेना निकलते हुए कोट से लेना लेकिन जब उसके केस कि आप पैरवी कर रहे हूं कोट में खड़े हूं उसके लिए सबूत तथ दलील दे रहे हूं तब ये मज़ सोचना कि इसका पैसा अभी आना बांकी रहे गया है पैसे पैसे नहीं बताएंगे कि माता की माता जी बहुत खुश है उन्होंने बाट जो रात जो प्रोसीजर हुआ सब दुनिया देख रही थी देखे रात का जो कि था सारी दुनिया कोई सो नहीं रहा था ऐसा नहीं कि रात में कोट चल लगी थो कि नहीं मिस्टैवाइब देश नहीं सो पाया कितने मानव अदिकार संगठन पुरी श्याव की मांग कने वाले कितने संगठन साथ में लगे थे रात में लगे थे चल लहे थे बड़ावर संगहत में तो अuc2 केs के दो रान आनों के परिवार के लिए भी कही बात है तो अब इसके बाद क्या कह fig कभी आप फंडिंग पर सवाल उठाते हैं वो तो दुनिया उठा रहे है और इस तरह से पता नहीं कितने लोग कहां कहते रहते हैं उनकी आपको गिंती में पता नहीं है अलग है यह जो एक से जुड़ाओं लोयर था उस व्यक्ति का मैं इंच्व कर रहा हूं जाना चाहता हूं कि एक व्यक्ति के रूम में एपी सिंग क्या सोचते हैं धूर्म जो बीध के परिवार नहीं होते हैं आकड़े देखके दिल दहलता है, दुख लगता है. इस देश की समस्या, चिंता और जो संधर्ब है, वो यह है कि यह आकड़े कट क्यों नी रहे? कम क्यों नी हो रहे? आप तो घट जाएंगा अससे, आप तो कल से FIAR खत्म, रेवर दर तो बनेगा, डर तो बनेगा, आप त शंग्राइब करते हैं बेटा बेटी ये जो नारा है ना बेटी बचाओ बैटी पढ़ाओ बेटा क्या आगारे कि इस से बचाने की जरुत किज इसट है किस बीजिनस टैंसन है किस के लिए परिवार के लिए ना पत्नी तो यह नहीं कहती है कि मुझे करोड़ पती पती चाहिए उसे चीए कि आदमी समर्पित पत्नी आएसी हैं जो करोड़ पती पती के लिए दबाव बना के भी अत्ता हो जाती हैं कई सब जगें तरह अच्छी पत्नियां भी हैं दूसरी पत्नियां भी हैं और कि अपनी क्या है इस निरने के बाद इस निरने के बाद अंतिम्टि पड़ी अब बहुत अच्छी बात है आपने मुहिम चलाई इस केस को लेके फांसी होनी चाहिए चलो टी आप फिर वही आप गलत बदे को मैं जो सवाल पूछता हूं उसको बठका देते हैं आप मैंने क कि भी मौत पर खुशी मनाने वालों को याद रखना चाहिए उनके सजन को भी एक दिन जाना होता है जाना सब को है वकिल साथ जाना चाहिए अच्छी जिंदगी जीना चाहिए दुनिया के लिए कुछ ऐसा लिख जाएं जो लोग पढ़ते रहें या उसा कर जाएं जो करकार से भी और आप से भी और देश की आम जनता से भी कहूंगा कि आगे आने वाले समय में संभिधान आई पीसी स्यार पीसी जेन मैनुवल को खांगा लें देखें कि कहां हमारी कमिया है और मजबूत बनाएं और अच्छा बनाएं तो बढ़िया रहेगा कोई प्राव्रम सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों की सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के शेयर भी करें